C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 2 की गणित की ध्वनि पुस्तक आनंदमय।
पृष्ठ संख्या पचास, पाठ छह, त्योहार पर सजावट।
यहाँ पृष्ठ संख्या 50 पर एक चित्र दिया गया है। इस चित्र में कुछ बच्चे बैठे हुए हैं। बच्चों के नाम हैं जोहा, सिमरन, रोहन, आकाश, सुआली और जावेद। इन बच्चों के हाथों में एक-एक फूल माला है और कुछ फूल मालाएँ उनके आसपास रखी हुई हैं। रोहन एवं उसके मित्रों को उत्सव पर घर सजाने के लिए फूल मालाओं की आवश्यकता है। प्रत्येक माला में दस फूल हैं। यहाँ दिए गए चित्र के अनुसार तालिका को पूरा कीजिए।
यहाँ पर एक तालिका है। तालिका के चार भाग हैं। पहले भाग में लिखा है नाम, दूसरे में लिखा है मालाओं की संख्या, तीसरे में लिखा है फूलों की संख्या और चौथे में लिखा है कुल फूल। आइए अब इस तालिका को पढ़ते हैं। नाम रोहन, मालाओं की संख्या एक, फूलों की संख्या दो, कुल फूल दस जमा दो बराबर बारह। नाम सिमरन, मालाओं की संख्या तीन, फूलों की संख्या सात, कुल फूल तीस जमा सात बराबर सैंतीस। नाम आकाश, मालाओं की संख्या चार, फूलों की संख्या आठ, कुल फूल चालीस जमा आठ बराबर अड़तालीस। नाम सुवाली, मालाओं की संख्या पाँच, फूलों की संख्या रिक्त स्थान, कुल फूल पचास जमा तीन बराबर तिरपन। नाम जावेद, मालाओं की संख्या रिक्त स्थान, फूलों की संख्या रिक्त स्थान, कुल फूल रिक्त स्थान। नाम जोहा, मालाओं की संख्या रिक्त स्थान, फूलों की संख्या रिक्त स्थान, कुल फूल रिक्त स्थान। अब आप इन रिक्त स्थानों में, अब आप दिए गए चित्र के अनुसार इस तालिका में दिए गए रिक्त स्थानों को पूरा करें। पृष्ठ इक्यावन।
रोहन और सुआली दोनों ने मिलकर मालाओं समेत कुल कितने फूल लिए? यहाँ पृष्ठ संख्या इक्यावन पर एक चित्र दिया गया है, जिसमें रोहन और सुआली खड़े हैं। रोहन कहता है,
मेरे पास दस जमा दो बराबर बारह फूल हैं। सुवाली ने कहा,
मेरे पास पचास जमा तीन बराबर तिरपन फूल हैं। यहाँ पर एक तालिका दी गई है। इस तालिका को तीन भागों में बांटा गया है। पहले भाग में लिखा है, रोहन के फूल। इसके आगे लिखा है, संख्या एक, माला, संख्या दो, फूल। आगे लिखा है, दस जमा दो बराबर बारह फूल। दूसरे भाग में लिखा है, सुवाली के फूल। इसके आगे लिखा है, पाँच माला, तीन फूल। इसके आगे पचास जमा तीन बराबर तिरपन फूल। तीसरे भाग में लिखा है, रोहन एवं सुवाली दोनों के कुल फूल। आगे लिखा है, छह मालाएँ, पाँच फूल। इसके आगे लिखा है, साठ जमा पाँच बराबर पैंसठ फूल। यहाँ पृष्ठ संख्या इक्यावन पर एक और चित्र दिया गया है, जिसमें रोहन और सुवाली माला को पकड़कर बैठे हैं। साथ ही यहाँ पर जोड़ दिया गया है, बारह जमा तिरपन रिक्त स्थान। आगे लिखा है, दहाई इकाई बारह जमा तिरपन, इकाई के दो अंकों दो और तीन को जोड़कर पाँच लिखा है। इसके आगे लिखा है, दहाई इकाई बारह जमा तिरपन, दहाई के अंकों को एक और पाँच को जोड़कर लिखा है छह, कुल मिलाकर होता है पैंसठ। रोहन कहता है,
अरे वाह, हम पैंसठ फूल लाए हैं। पृष्ठ संख्या बावन। जोहा एवं जावेद दोनों मिलकर कुल कितने फूल लाए हैं? यहाँ पर जोहा और जावेद का चित्र है। दोनों ने अपने हाथ में फूल मालाएँ पकड़ रखी हैं और साथ ही कुछ फूल मालाएँ नीचे रखी हैं। यहाँ पर एक तालिका है जिसके तीन भाग हैं। आइए अब हम तालिका को पढ़ते हैं। जोहा के फूल, दो फूल मालाएँ और शून्य फूल। बीस जमा शून्य बराबर बीस फूल। जावेद के फूल, चार फूल मालाएँ और तीन फूल।
चालीस जमा तीन बराबर तिरतालीस फूल। जोहा एवं जावेद दोनों के कुल फूल। छह फूल मालाएँ और तीन फूल। साठ जमा तीन बराबर तिरसठ फूल।
यहाँ पृष्ठ संख्या बावन पर कुछ जोड़ दिए गए हैं। दहाई और इकाई की संख्याएँ दी गई हैं। संख्याएँ हैं बीस जमा तैतालीस, रिक्त स्थान। इसके आगे लिखा है दहाई इकाई बीस जमा तैतालीस। इकाई की दो संख्याएँ शून्य और तीन पर घेरा लगाया हुआ है। इसके नीचे रिक्त स्थान है। आपको जोड़कर इकाई की संख्या लिखनी है। इसके आगे लिखा है दहाई इकाई। संख्याएँ हैं बीस जमा तैतालीस। इसमें दहाई की संख्याओं को दो और चार को जोड़ना है। इन दोनों दहाई और इकाई की संख्याओं को जोड़ने पर जो जोड़ प्राप्त होगा वही इस जोड़ का हल है।
जोहा एवं आकाश दोनों मिलकर कुल कितने फूल लाए हैं? यहाँ पर एक तालिका है। आइए अब तालिका को पढ़ें। जोहा के फूल, दो फूल मालाएँ और शून्य फूल। तो 20 जमा शून्य बराबर 20 फूल। आकाश के फूल रिक्त स्थान रिक्त स्थान। जोहा एवं आकाश के कुल फूल रिक्त स्थान और रिक्त स्थान। यहाँ पर एक जोड़ का सवाल भी है। सवाल है, दहाई दो इकाई शून्य अर्थात बीस, दहाई चार और इकाई आठ यानी अड़तालीस, तो बीस जमा अड़तालीस बराबर रिक्त स्थान। अब आपको इसे स्वयं करना है। पृष्ठ संख्या तिरपन।
रोहन और सिमरन दोनों कुल कितने फूल लाए हैं? यहाँ पर एक तालिका दी गई है जिसको तीन भागों में बांटा गया है। पहले भाग में लिखा है रोहन के फूल, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान। दूसरे भाग में लिखा है सिमरन के फूल, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान। तीसरे भाग में लिखा है रोहन और सिमरन के कुल फूल, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान। आइए गिन लड़ी से करें। यहाँ पृष्ठ संख्या तिरपन पर एक लड़की का चित्र दिया गया है। वो कहती है,
पच्चीस के आगे बारह गिनिए।
क, पच्चीस जमा बारह बराबर रिक्त स्थान। यहाँ पर एक गिन लड़ी दी गई है, जिसे दो रंगों से रंगा गया है। गिन लड़ी के पीले मोतियों पर एक जगह 25 अंक अंकित है और और गिन लड़ी के नीले रंग के मोतियों पर एक जगह सैंतीस अंक अंकित है। 25 से लेकर सैंतीस तक के अंकों को तीर की आकृति के पैटर्न के माध्यम से दर्शाया गया है। ख, सत्तावन जमा चौंतीस बराबर रिक्त स्थान। रिक्त स्थान के आगे रिक्त स्थान गिनिए। यहाँ पर एक और गिन लड़ी दी गई है, जिसे दो रंगों से रंगा गया है, पीला और नीला। नीले रंग के मोतियों पर एक जगह सत्तावन अंक अंकित है। इसी तरह दूसरे नीले रंग के मोतियों पर एक जगह एक खाली कार्ड का स्थान दिया गया है। इसे ऐसे भी कर सकते हैं। सत्तावन जमा चौंतीस बराबर सत्तावन जमा तीस जमा चार बराबर सतासी जमा चार बराबर इक्यानवे। यहाँ एक और गिनलड़ी दी गई है, जिसे फिर से पीले और नीले रंगों में रंगा गया है। नीले रंग पर अंकित अंक है सत्तावन, पीले रंग पर अंकित अंक है सड़सठ, फिर से नीले रंग पर अंकित अंक है सतहत्तर, पीले रंग पीले रंग पर अंकित अंक है सतासी और नीले रंग पर अंकित अंक है इक्यानवे। सत्तावन से लेकर सतासी तक दस अंकों के अंतर को तीर के पैटर्न के माध्यम से बताया गया है। बाकी सतासी से इक्यानवे तक के अंकों को एक अंक के अंतर को तीर की आकृति के माध्यम से दर्शाया गया है। ग, चौबीस जमा तैतालीस बराबर रिक्त स्थान। हम तैतालीस को चौबीस जमा चालीस जमा तीन बराबर चौंसठ जमा तीन बराबर सड़सठ भी लिख सकते हैं। एक और गिनलड़ी का चित्र यहाँ पर दिया गया है, जिसे फिर से पीले और नीले रंगों में रंगा गया है। पीले रंग पर अंकित अंक है चौबीस, नीले रंग पर अंकित अंक है चौंतीस, पीले रंग पर फिर से अंकित अंक है चवालीस, नीले रंग पर अंकित अंक है चौवन और पीले रंग पर अंकित अंक हैं चौंसठ और सड़सठ।
यहाँ पर 24 से लेकर चौवन तक 10 अंकों के अंतर को तीर की आकृति के माध्यम से दर्शाया गया है। बाकी चौसठ से लेकर सड़सठ तक एक अंकों के अंतर को तीर की आकृति के माध्यम से दर्शाया गया है।
पृष्ठ संख्या चौवन। हम तिरतालीस की संख्या अन्य तरीकों से भी प्राप्त कर सकते हैं। 20 जमा 20 जमा तीन। यहाँ पर एक लड़की का चित्र है। लड़की कहती है,
गिनलड़ी पर मोती गिनना मुश्किल है। मैं मोती के स्थान पर संख्या लिख देती हूँ।
यहाँ पर एक गिन लड़ी को नीले और पीले रंग के मोतियों से दर्शाया गया है और उसके नीचे ही एक संख्या रेखा है, जिस पर एक से लेकर चालीस तक के अंक हैं। इस संख्या रेखा पर संख्याएँ जोड़ें। यहाँ पर एक लड़की का चित्र है, जो कह रही है,
ये मेरी संख्या रेखा है।
क, तेईस जमा चौदह बराबर सैंतीस। यहाँ पर एक संख्या रेखा दी गई है। इस पर शून्य से लेकर चालीस तक के अंक हैं। यहाँ पर तेईस से लेकर तैंतीस तक की संख्या में दस अंकों के अंतर को दर्शाया गया है और तैंतीस से लेकर सैंतीस तक की संख्या में चार अंकों के अंतर को दर्शाया गया है। ख, चौबीस जमा सोलह बराबर रिक्त स्थान। यहाँ पर एक संख्या रेखा है। इस रेखा पर भी शून्य से लेकर चालीस तक के अंक हैं। ग, ग्यारह जमा बाईस बराबर रिक्त स्थान। यहाँ पर भी एक संख्या रेखा है, जिस पर शून्य से लेकर चालीस तक के अंक लिखे हैं। संख्या रेखा को देखकर रिक्त स्थान भरिए। यहाँ पर शून्य से लेकर चालीस तक के अंकों वाली एक संख्या रेखा दी गई है। यहाँ पर 22 से लेकर 32 तक 10 अंकों के अंतर को दर्शाया गया है और साथ ही 32 से लेकर 38 तक 6 अंकों के अंतर को भी यहाँ दर्शाया गया है। क 22 जमा रिक्त स्थान बराबर 38। यहाँ पर भी एक संख्या रेखा दी गई है। इस संख्या रेखा पर शून्य से लेकर 40 तक के अंक लिखे हैं। यहाँ पर 18 से लेकर 28 तक 10 अंकों के अंतर को दर्शाया गया है और उसके बाद 28 से लेकर 31 तक तीन अंकों के अंतर को भी यहाँ पर दर्शाया गया है। ख 18 जमा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। अब आप इन रिक्त स्थानों को स्वयं पूरा करें। पृष्ठ संख्या 55। यहाँ पर भी एक संख्या रेखा दी गई है, जिस पर शून्य से लेकर 40 तक के अंक लिखे हैं।
इस संख्या रेखा पर 11 से लेकर 21 तक की संख्याओं को 10 अंकों के अंतर पर दर्शाया गया है और 21 से लेकर 31 तक की संख्याओं में 10 अंकों के अंतर को दर्शाया गया है और उसके बाद और 31 से 34 तक तीन अंकों के अंतर को दर्शाया गया है। ग, रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। इन्हें भी जोड़िए। यहाँ पर जोड़ के कुछ सवाल दिए गए हैं। इन सवालों को आप स्वयं हल करिए। ये सवाल इस तरह से हैं। चवालीस जमा तेईस बराबर रिक्त स्थान। छप्पन जमा तेईस बराबर रिक्त स्थान। साठ जमा पच्चीस बराबर रिक्त स्थान और बावन जमा तीस बराबर रिक्त स्थान।
ब्लॉक्स का खेल। माही के पास कुछ ब्लॉक्स हैं। ईशा उसके ब्लॉक्स लेकर खेलने आई। उनके पास कितने ब्लॉक्स हैं, ये पता करने में उनकी सहायता कीजिए। यहाँ पृष्ठ संख्या 55 पर कुछ ब्लॉक्स और कुछ ब्लॉक स्टिक्स दी हुई हैं। एक तरफ दिए गए हैं माही के ब्लॉक्स और दूसरी तरफ दिए गए हैं ईशा के ब्लॉक्स। माही के ब्लॉक्स की तरफ दो ब्लॉक स्टिक्स और तीन अलग ब्लॉक्स दिए गए हैं। इसके नीचे लिखा है दो दहाई तीन इकाई और ईशा के ब्लॉक्स की तरफ तीन ब्लॉक स्टिक्स और आठ अलग से ब्लॉक्स दिए गए हैं। लिखा है तीन दहाई और आठ इकाई। इसके बाद चार ब्लॉक स्टिक्स और ग्यारह ब्लॉक्स अलग से दिए गए हैं। लिखा है पाँच दहाई ग्यारह इकाई, एक दहाई एक इकाई। इसके बाद छह ब्लॉक स्टिक्स दी गई हैं और एक ब्लॉक दिया गया है अलग से। लिखा है छह दहाई एक इकाई।
पृष्ठ संख्या छप्पन। आइए पता करें कि कुल कितने ब्लॉक्स हैं। यहाँ पर पंद्रह खाने दिए गए हैं। इन पंद्रह खानों में कुछ ब्लॉक्स खाली हैं और कुछ में ब्लॉक स्टिक्स और कुछ अलग से ब्लॉक्स दिए गए हैं। आइए अब हम इन ब्लॉक्स को पढ़ते हैं। पहला ब्लॉक, इसमें तीन ब्लॉक स्टिक्स हैं और छह अलग से ब्लॉक्स हैं। इसके नीचे लिखा है तीन दहाई और छह इकाई। जमा यहाँ पर चार ब्लॉक स्टिक्स हैं और साथ ही सात ब्लॉक्स हैं और उनके नीचे लिखा है चार दहाई और सात इकाई। अगले खाने में सात ब्लॉक स्टिक्स और तेरह ब्लॉक्स अलग से दिए गए हैं। ब्लॉक्स के नीचे लिखा है सात दहाई और आठ दहाई। यहाँ पर सात ब्लॉक स्टिक्स दी गई हैं और उसके साथ ही खाने में दस ब्लॉक्स दिए गए हैं और नीचे तीन ब्लॉक्स अलग से भी दिए गए हैं और यहाँ लिखा है सात दहाई, आठ दहाई, तेरह इकाई और तीन इकाई। तीसरे खाने में आठ ब्लॉक स्टिक्स दी गई हैं और साथ ही तीन ब्लॉक्स अलग से दिए गए हैं और उसके नीचे लिखा है अस्सी जमा तीन बराबर तिरासी। चौथे खाने में चार ब्लॉक स्टिक्स और पाँच ब्लॉक्स जमा चार ब्लॉक स्टिक्स और नौ ब्लॉक्स दिए गए हैं और यहाँ नीचे लिखा है चार दहाई और पाँच इकाई जमा चार दहाई और नौ इकाई। पाँचवें खाने में पाँच ब्लॉक स्टिक्स और आठ ब्लॉक्स जमा तीन ब्लॉक स्टिक्स जमा दो ब्लॉक्स दिए गए हैं और इनके नीचे लिखा है पाँच दहाई और आठ इकाई जमा तीन दहाई और दो इकाई। और छठे खाने में आठ ब्लॉक स्टिक्स जमा एक ब्लॉक स्टिक और चार ब्लॉक्स अलग से दिए गए हैं और यहाँ लिखा है आठ दहाई जमा एक दहाई और चार इकाई। सातवें खाने में दो ब्लॉक स्टिक्स और छह ब्लॉक्स जमा चार ब्लॉक स्टिक्स और आठ ब्लॉक्स दिए गए हैं। यहाँ पर लिखा है दो दहाई और छह इकाई जमा चार दहाई और आठ इकाई। यहाँ पर आठ खाली खाने भी दिए गए हैं। अब आपको इन खानों को स्वयं पूरा करना है। पृष्ठ संख्या सत्तावन।
यहाँ पृष्ठ संख्या सत्तावन पर एक चित्र दिया गया है। इस चित्र में दो लड़कियाँ हैं।
एक लड़की ने कहा,
ईशा, तुम्हें पता है कि हम ब्लॉक्स की गिनती किए बिना भी जोड़ सकते हैं?
दूसरी बोली,
अरे वाह माही, बताओ कैसे?
यहाँ कुछ जोड़ दिए गए हैं। लिखा है, दहाई, इकाई, संख्या छत्तीस जमा सैतालीस, रिक्त स्थान। इकाइयों का जोड़ छः जमा सात बराबर तेरह। इसके नीचे लिखा है एक दहाइयों और तीन इकाइयों। इसके बाद लिखा है दहाई इकाई। संख्या है छत्तीस जमा सैतालीस। यहाँ इकाई की दो संख्याओं को जोड़ा गया है। जोड़कर संख्या बनती है तेरह, जिसका अंक तीन दाहिनी तरफ़ लिखा गया है और हासिल एक बचती है। फिर लिखा है दहाइयों का जोड़ तीन जमा चार जमा एक बराबर आठ। इसके नीचे लिखा है आठ दहाइयों। इसके बाद लिखा है दहाई इकाई। संख्या छत्तीस जमा सैतालीस। यहाँ दहाई के दो अंकों तीन और चार को जोड़ा गया है। जोड़कर अंक बनता है आठ। इसमें कर अंक बनता है सात। इसमें एक हासिल जोड़ने पर अंक बनता है आठ। कुल मिलाकर दहाई और इकाई की मिलाकर संख्या हुई तिरासी। दहाइयों का स्थानांतरण। जोड़िए। यहाँ पर पाँच अलग-अलग जोड़ दिए गए हैं, जिसमें संख्याएँ हैं छियालीस जमा उनतालीस रिक्त स्थान, छप्पन जमा उन्नीस रिक्त स्थान, छत्तीस जमा आठ रिक्त स्थान, तीस जमा अट्ठावन रिक्त स्थान, पैंतालीस जमा पैंतीस रिक्त स्थान। आओ करें। क। रहीम ने एक मैच में तैंतालीस रन बनाए और दूसरे मैच में अट्ठावन रन बनाए। उसने दोनों मैचों में कुल कितने रन बनाए? रिक्त स्थान।
पृष्ठ संख्या अट्ठावन। ख, सिमरप्रीत के पास बारह रंगीन पेंसिल हैं। उसकी माँ ने उसे छत्तीस पेंसिल और दी। अब उसके पास कुल कितनी पेंसिल हैं? रिक्त स्थान। ग, हिना ने चौंतीस लाल कंचे एवं सत्तावन नीले कंचे इकट्ठे किए। उसके पास कुल कितने कंचे हैं? रिक्त स्थान। घ, सारिका ने मेले में छप्पन रुपए खर्च किए एवं मनीष ने मेले में पैंतीस रुपए खर्च किए। दोनों ने मेले में कुल कितने रुपए खर्च किए? रिक्त स्थान। अंग, बस में छत्तीस पुरुष एवं चार महिलाएँ हैं। बस में कुल कितनी सवारियाँ हैं? रिक्त स्थान।
आओ दिए गिने।
यहाँ पृष्ठ संख्या अट्ठावन पर एक चित्र दिया गया है, जिसे चार भागों में बांटा गया है। पहले चित्र में एक दिए वाला दिए बेच रहा है। उसके पास तखत पर बहुत सारे दिए रखे हैं। कुछ दिए नीचे ज़मीन पर भी रखे हैं। एक महिला उससे दिए खरीदने के लिए मोलभाव कर रही है। दो बच्चे उसके साथ हैं। दूसरे चित्र में दिए वाले के काफ़ी दिए बिक चुके हैं और आधा तखत खाली है। दिए वाला कुछ सोच रहा है और दो बच्चे उसके पास बैठे हैं। दिए वाला कहता है,
मैंने दिन में पचहत्तर दिए बनाए थे और पैंतीस दिए बेच दिए। गिनकर देखता हूँ कि मेरे पास कितने दिए बचे हैं। हम्म एक, दो, तीन, हम्म हम्म हम्म। पृष्ठ संख्या उनसठ।
यहाँ पृष्ठ संख्या उनसठ पर चित्र का तीसरा भाग दिया गया है, जिसमें दो बच्चे हैं, एक लड़का और एक लड़की। लड़का दियों के बारे में सोच रहा है। वहीं लड़की घर की दीवार पर कुछ रेखाएँ खींच रही है।
लड़की कहती है,
हम्म, इसे करने का मेरे पास एक और तरीका है। मैं उतनी रेखाएँ बनाती हूँ जितने दिए बचे हैं।
चित्र के चौथे भाग में एक लड़का और एक लड़की है। लड़की घर की दीवार पर कुछ रेखाएँ बना चुकी है। लड़का कहता है,
मज़ा आ गया। क्या दियों की संख्या पता करने का कोई और भी तरीका है? लड़की ने कहा,
हाँ, इसे हम गिनलड़ी पर भी कर सकते हैं।
यहाँ पृष्ठ संख्या उनसठ पर एक गिन लड़ी दी गई है, जिसे पीले और नीले रंगों से सजाया गया है। नीले रंग पर एक संख्या अंकित है, चालीस। दोबारा से नीले रंग पर एक और संख्या अंकित है, पिछहत्तर। यहाँ एक लड़के का चित्र दिया है। लड़का कहता है,
मैंने पहले पचहत्तर गिने और फिर मैंने पैंतीस कदम पीछे गिना।
इसका अर्थ ये है कि अगर हम 35 को पिछहत्तर में से निकाल लें तो उसका उत्तर होगा पिछहत्तर घटा 35 बराबर 40। यहाँ एक और गिनलड़ी दी गई है, जिसे फिर से नीले और पीले रंगों से सजाया गया है। नीले रंग के मोतियों पर एक अंक अंकित है 20 और दोबारा से नीले रंगों के मोतियों पर एक और अंक अंकित है 32। 20 से लेकर 32 तक के अंक तक तीर की आकृति के माध्यम से एक पैटर्न बनाया गया है। यदि हम 32 में से 12 निकालते हैं तो हमारे पास 20 बचते हैं।
बत्तीस घटा बारह बराबर बीस। एक लड़की का चित्र यहाँ पर दिया गया है।
लड़की कह रही है,
हम्म, यदि सुबह हमारे पास बत्तीस दिए थे और शाम तक बारह बेच दिए तो कितने दिए बचे?
पृष्ठ संख्या साठ। इनका पता लगाने के लिए भी हम गिन लड़ी का उपयोग कर सकते हैं। क 18 में से 9 लेने पर 18 घटा 9 बराबर रिक्त स्थान। यहाँ पर एक गिन लड़ी है। इसे पीले और नीले मोतियों से दर्शाया गया है। एक पीले रंग के मोती पर 9 अंक और नीले रंग के एक मोती पर 18 अंक लिखा है। ख 12 में से 8 लेने पर 12 घटा 8 बराबर रिक्त स्थान। यहाँ पर भी पीले और नीले रंग के मोतियों से बनी एक लड़ी है। ग 30 में से 18 कम करने पर 30 घटा 18 बराबर रिक्त स्थान। यहाँ पर भी एक गिन लड़ी है, जो पीले और नीले रंग के मोतियों से बनी है। घ 23 में से 14 लेने पर 23 घटा 14 बराबर रिक्त स्थान। यहाँ पर भी पीले और नीले रंग की एक गिन लड़ी है। अंगा 26 में से 17 हटाने पर 26 घटा 17 बराबर रिक्त स्थान। यहाँ पर भी पीले और नीले रंग की एक गिन लड़ी है। पृष्ठ संख्या इकसठ।
यहाँ पृष्ठ संख्या इकसठ पर एक चित्र दिया गया है, जिसमें एक लड़का और एक लड़की हैं। वो आपस में बातें कर रहे हैं।
लड़की कहती है,
कल हमने बचे हुए दियों को गिनड़ी पर गिना था। बताओ, तुमने ये कैसे किया था? क्योंकि मेरे घर पर तो गिनलड़ी नहीं है।
लड़का कहता है,
कोई बात नहीं, गिन लड़ी कागज़ पर बना लेते हैं।
इसी चित्र के नीचे एक और चित्र दिया गया है, जिसमें एक लड़का है। वो कहता है,
यदि मुझे 19 में से 15 लेने हैं तो मैं पहले 19 तक गिनूँगा, उसके बाद 15 कदम पीछे आऊँगा।
उन्नीस घटा पंद्रह बराबर चार। यहाँ एक संख्या रेखा दी गई है, जिसमें एक से लेकर बीस तक के अंक अंकित हैं। चार से लेकर उन्नीस तक के अंकों तक एक अंक के अंतर को तीर की आकृति के माध्यम से दर्शाया गया है। इसी पृष्ठ पर एक लड़की का चित्र बना हुआ है।
लड़की कहती है,
मेरे पास गिनड़ी पर घटाने का एक और तरीका है।
यहाँ पर एक संख्या रेखा दी गई है, जिसमें एक से लेकर बीस तक अंक दिए हैं।
चार से लेकर नौ तक के अंकों तक एक अंक के अंतर को तीर की आकृति के माध्यम से दर्शाया गया है और नौ से लेकर उन्नीस तक के अंक तक दस अंक के अंतर को तीर की आकृति के माध्यम से दर्शाया गया है।
लड़की ने फिर कहा,
हम्म, हम सीधे दस कदम पीछे जा सकते हैं और फिर पाँच कदम पीछे जाकर चार तक पहुँच सकते हैं।
पृष्ठ संख्या बासठ।
आओ संख्या रेखा पर कुछ और अभ्यास करें। संख्या रेखा को समझकर रिक्त स्थान भरिए। यहाँ पृष्ठ संख्या बासठ पर एक संख्या रेखा दी गई है, जिसमें एक से लेकर तीस तक संख्याएँ दी गई हैं। ग्यारह से लेकर छब्बीस तक की संख्या तक एक अंक के अंतर को तीर की आकृति के माध्यम से दर्शाया गया है। लिखा है, क छब्बीस घटा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। एक और संख्या रेखा यहाँ पर दी गई है, जिसमें एक से लेकर चालीस तक के अंक दिए गए हैं। ग्यारह से लेकर उन्नीस तक के अंक तक एक अंक के अंतर को तीर की आकृति के माध्यम से दर्शाया गया है और 19 से लेकर 29 तक के अंकों तक 10 अंक के अंतर को तीर की आकृति के माध्यम से दर्शाया गया है। साथ ही 29 से लेकर उनतालीस तक फिर से 10 अंकों के अंतर को तीर की आकृति के माध्यम से दर्शाया गया है। लिखा है, ख उनतालीस घटा अट्ठाईस बराबर रिक्त स्थान। यहाँ फिर से एक और संख्या रेखा दी गई है, जिसमें एक से लेकर चालीस तक अंक दिए गए हैं। नौ से दस तक एक अंक के अंतर को तीर की आकृति के माध्यम से दर्शाया गया है। वहीं दस से लेकर बीस तक और बीस से लेकर तीस तक और तीस से लेकर चालीस तक के अंकों तक दस अंकों के अंतर को तीर की आकृति के माध्यम से दर्शाया गया है। लिखा है, ग रिक्त स्थान घटा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। एक और संख्या रेखा यहाँ पर दी गई है, जिसमें एक से लेकर चालीस तक अंक हैं। सत्ताईस से लेकर अट्ठाईस तक एक अंक के अंतर को तीर की आकृति के माध्यम से बताया गया है। साथ ही 28 से लेकर 38 तक 10 अंक के अंतर को तीर की आकृति के माध्यम से दर्शाया गया है। लिखा है 38 घटा 11 बराबर रिक्त स्थान। एक और संख्या रेखा यहाँ पर दी गई है। एक से लेकर 40 तक अंक इसमें दिए गए हैं। लिखा है अंग 22 घटा 22 बराबर रिक्त स्थान। च, एक और संख्या रेखा जिसमें एक से लेकर चालीस तक अंक हैं, यहाँ पर दी गई है। लिखा है, चौदह घटा शून्य बराबर रिक्त स्थान। इसी तरह से एक और संख्या रेखा जिसमें एक से लेकर चालीस तक अंक हैं, यहाँ पर दी गई है। लिखा है, छह पैंतीस घटा बारह बराबर रिक्त स्थान।
दैनिक जीवन से उदाहरण लेते हुए बच्चों से संख्याओं में से शून्य घटाना तथा संख्याओं को अपने में से घटाने पर चर्चा करें, जैसे कुछ भी खर्च ना करना, सारे पैसे खर्च कर देना इत्यादि। पृष्ठ संख्या तिरसठ, ब्लॉक्स का खेल। यहाँ पर एक ब्लॉक दिया गया है, जिसके नीचे लिखा है दस और उसके पास एक और ब्लॉक है, उसके नीचे लिखा है एक। यहाँ पर एक लड़के का चित्र है।
लड़का कहता है,
मेरे पास पैंतालीस, चार ब्लॉक स्टिक्स और पाँच ब्लॉक्स हैं। मैंने बारह, एक ब्लॉक स्टिक और दो ब्लॉक अपने मित्र को दे दिए। मेरे पास बचे हैं तीन ब्लॉक स्टिक्स और तीन ब्लॉक अलग से। यहाँ पर तीन घटा के सवाल दिए गए हैं, जो इस तरह हैं। दहाई इकाई, संख्या पैंतालीस, घटा बारह, रिक्त स्थान। दहाई इकाई, संख्या पैंतालीस, घटा बारह। यहाँ पर इकाई की दो संख्याओं को आपस में घटाकर दर्शाया गया है, जो इस तरह है। पाँच घटा दो बराबर तीन। अगली संख्या है पैंतालीस घटा बारह।
यहाँ पृष्ठ संख्या तिरसठ पर घटा दिया हुआ है। लिखा है, दहाई इकाई संख्या पैंतालीस घटा बारह रिक्त स्थान। आगे के चरण में इस घटा को कैसे करना है ये बताया गया है। लिखा है, दहाई इकाई संख्या पैंतालीस घटा बारह। इसमें इकाई की दो संख्याओं को आपस में घटाकर बताया गया है। पाँच में से दो घटाने पर बचता है तीन। तीसरे चरण में लिखा है दहाई इकाई संख्या पैंतालीस बारह, पैंतालीस घटा बारह। यहाँ इकाई के स्थान पर तीन पहले से लिखा हुआ है और दहाई की दो संख्याओं को घटाकर बचता है तीन, कुल होता है तैंतीस।
सैंतीस में से चौबीस घटाएँ। यहाँ पर तीन खाने दिए गए हैं। पहले खाने में तीन ब्लॉक स्टिक्स और सात ब्लॉक्स दिए गए हैं। लिखा है तीन दहाई, सात इकाई। दूसरे खाने में तीन ब्लॉक स्टिक्स और सात ब्लॉक्स दिए गए हैं। इनमें से दो ब्लॉक स्टिक्स पर काट का निशान लगाया गया है और चार ब्लॉक्स पर काट का निशान अलग से लगाया गया है। लिखा है दो दहाई, चार इकाई। तीसरे खाने में लिखा है दहाई इकाई, संख्या सैंतीस घटा चौबीस, रिक्त स्थान। आओ करें। यहाँ पर कुछ घटा के सवाल दिए गए हैं। संख्या दी गई है चौबीस घटा तेरह, रिक्त स्थान। चौवन घटा इकतीस, रिक्त स्थान। बत्तीस घटा बारह, रिक्त स्थान। छियालीस घटा चौंतीस, रिक्त स्थान।
क, शिखा के पास बयासी रुपए हैं। उसने बाईस की पेंसिल खरीदी। अब उसके पास कितनी राशि शेष बची है? रिक्त स्थान। ख, रूबी के पास साठ रुपए हैं। उसने बीस रुपए की एक नोटबुक खरीदी। अब उसके पास कितनी राशि शेष बची है? रिक्त स्थान। पृष्ठ संख्या चौसठ। मालाओं से सजाएँ। इस पृष्ठ पर एक चित्र के चार भाग हैं। चित्र के पहले भाग में यहाँ पर ज्योति एक लड़की को फर्श पर बैठे दर्शाया गया है। उसके पास फूलों की चार मालाएँ और कुछ फूल रखे हैं। इसके साथ ही चित्र के दूसरे हिस्से में उसकी माँ और ज्योति का चित्र है। ज्योति के पास फूलों की चार मालाएँ हैं और उसकी माँ खड़ी उससे कुछ कह रही है। वो कहती है,
ज्योति, क्या मैं एक माला और आठ फूल ले सकती हूँ?
इस चित्र के तीसरे हिस्से में ज्योति बैठी कुछ सोच रही है और उसके सामने फूलों की चार मालाएँ और कुछ फूल रखे हैं। वो कहती है,
हम्म, मेरे पास केवल छह फूल हैं। मुझे लगता है कि मुझे एक माला खोल लेनी चाहिए।
चित्र के चौथे और अंतिम हिस्से में ज्योति को अपनी माँ के साथ बैठे दर्शाया गया है। माँ के हाथ में एक माला है, ज्योति के एक हाथ में टूटी हुई फूलमाला और दूसरे हाथ में कुछ फूल हैं। वो फूल वो अपनी माँ को दे रही है और कह रही है,
अब मैं आठ फूल अम्मा को दे सकती हूँ।
पृष्ठ संख्या पैंसठ।
यहाँ पृष्ठ संख्या पैंसठ पर चार फूल मालाएँ और कुछ फूल दिए गए हैं। संख्या लिखी है छियालीस।
इसके बाद तीन फूल मालाएँ दी गई हैं, जिसमें से एक माला पर काट का निशान लगा है और कुछ फूल दिए गए हैं, जिनमें से दो फूलों को काटा गया है। इसके अलावा छह फूल और दिए गए हैं, उन सभी फूलों पर काट का निशान लगा है। लिखा है, अट्ठारह देने हैं। इसके बाद घटा का सवाल है। लिखा है, दहाई इकाई, संख्या छियालीस, घटा अट्ठारह, रिक्त स्थान। इस घटा को कैसे करना है, ये बताया गया है। छियालीस घटा अट्ठारह। इकाई की दो संख्याओं छह और आठ को घटाना है। छह आठ से छोटी है, यहाँ पर चार से एक दहाई हम लेंगे। एक दहाई लेने पर एक दहाई और छह मिलकर बनते हैं सोलह। सोलह में से आठ घटाने पर बचता है आठ। दहाई की बची हुई संख्याएँ हैं तीन घटा एक। लिखा है खुली माला बराबर सोलह फूल। सोलह घटा आठ बराबर आठ। यहाँ घटा को पूरा करके बताया गया है। संख्या छियालीस घटा अट्ठारह है। इकाई की संख्याएँ घटाने पर मिला था आठ और अब दहाई की संख्याएँ तीन और एक को घटाने पर मिलता है अंक दो। कुल मिलाकर होता है अट्ठाईस। यहाँ दहाई की दो संख्याओं तीन और एक को घटाने पर तीन में से एक को घटाने पर बचता है अंक दो। कुल मिलाकर हुए अट्ठाईस।
यहाँ पर ज्योति का चित्र है, जो कहती है,
मेरे पास दो मालाएँ और आठ फूल या कुल मिलाकर अट्ठाईस फूल बचे हैं।
अब ज्योति के पास कुल मिलाकर 28 फूल हैं। वो अपने मित्र को पाँच फूल दे देती है। ज्योति को यह पता लगाने में सहायता करें कि उसके पास कितने फूल बचे हैं। यहाँ पर फूलों की दो मालाएँ हैं और यहाँ पर आठ फूल अलग से भी हैं और संख्या लिखी है 28 घटा पाँच रिक्त स्थान। पृष्ठ संख्या छियासठ। ज्योति के पास चौवन फूल हैं। वो अपनी माँ को 28 फूल दे देती है। उसके पास कितने फूल बचे हैं? यहाँ पर पाँच फूल मालाएँ हैं और चार फूल अलग से हैं। साथ ही इसके नीचे चार फूल मालाएँ हैं, जिनमें दो पर काट का निशान लगा है और उसके पास दस फूल एक तरफ़ और चार फूल एक तरफ़ दिए गए हैं। दस फूलों में से चार पर काट का निशान और अलग से चार फूलों पर काट का निशान लगा है। और यहाँ पर एक घटा का सवाल दिया गया है, जो इस तरह से है। चौवन घटा अट्ठाईस बराबर रिक्त स्थान। इस सवाल को यहाँ पर हल करके दर्शाया गया है। चौवन घटा अट्ठाईस। पहले हम इकाई को घटाएँगे। क्योंकि चार आठ में से नहीं घट सकता, इसलिए हमने एक दहाई उधार ली। चार इकाई में एक दहाई अर्थात दस इकाई मिलकर हुई चौदह। तो चौदह इकाई में से आठ इकाई चली गई तो बची छह इकाई। और यहाँ पर पाँच दहाई के स्थान पर बची चार दहाई। इस सवाल के अगले हिस्से में इसे पूरा किया गया है, चौवन घटा अट्ठाईस। तो चौदह इकाई घटा आठ इकाई बराबर छह और चार दहाई घटा दो दहाई बराबर दो। तो उत्तर हुआ छब्बीस। यहाँ पर एक और चित्र है, जिसमें ज्योति फूलों के पास बैठी कुछ सोच रही है। उसके पास फूलों की चार मालाएँ हैं और कुछ फूल रखे हैं। ज्योति कहती है,
ओह, मुझे एक माला खोलनी पड़ेगी। फिर मेरे पास चार मालाएँ और चौदह फूल हो जाएँगे। उन चौदह फूलों में से मैं आठ फूल दे सकती हूँ।
चौदह घटा आठ बराबर छह। यहाँ पर एक और चित्र में ज्योति कुछ सोच रही है। वो कहती है,
मेरे पास दो मालाएँ और छह फूल बचे हैं या कुल मिलाकर छब्बीस फूल बचे हैं।
ज्योति के पास कुल तिहत्तर फूल हैं। वो सैंतालीस फूल अपनी माँ को दे देती है। उसके पास कितने फूल बचे हैं? यहाँ पर ज्योति का चित्र है, जो मालाओं के पास बैठी है और उसके पास कुछ फूल भी हैं। साथ ही यहाँ पर एक तालिका है। तालिका के तीन भाग हैं। पहले भाग में लिखा है, ज्योति के पास हैं सात मालाएँ और तीन फूल। दूसरे भाग में लिखा है, ज्योति ने दिए चार मालाएँ और सात फूल। अब ज्योति के पास बचे मालाएँ रिक्त स्थान और फूल रिक्त स्थान। पृष्ठ संख्या सड़सठ।
आओ करें। यहाँ पर कुछ घटा दिए गए हैं।
पैंतालीस घटा अट्ठारह रिक्त स्थान, चौरासी घटा सैंतीस रिक्त स्थान, पैंसठ घटा पैंतालीस रिक्त स्थान, सत्ताईस घटा सत्ताईस रिक्त स्थान, तिरानवे घटा अड़तालीस रिक्त स्थान।
रस्सी कूद। अमन और अवनी रस्सी कूद रहे हैं। दोनों को 20 बार कूदना है। एक कूद की गणना तभी होगी जब रस्सी पैरों के नीचे से निकलेगी। उन्हें कूदने के दो अवसर दिए जाएँगे। यदि पहले अवसर में वो 20 बार नहीं कूद पाते तो उन्हें अपनी कूद को पूरा करने के लिए एक अवसर और दिया जाएगा। इसका अर्थ यह है कि यदि वो पहली बार में 12 बार लगातार कूदते हैं तो आठ बार रस्सी कूदने के लिए उन्हें एक और अवसर मिलेगा। अमन एक अवसर में चौदह बार कूदा। अब बीस कूदें पूरी करने के लिए उसे कितनी बार और कूदना है? बीस घटा चौदह बराबर रिक्त स्थान। चौदह जमा रिक्त स्थान बराबर बीस। अवनी पहली बार में बारह बार कूदी, दूसरी बार में उसे कितनी बार और कूदना है? बीस घटा बारह बराबर रिक्त स्थान। बारह जमा रिक्त स्थान बराबर बीस।
यहाँ पृष्ठ संख्या सड़सठ पर एक चित्र दिया गया है। ये एक पार्क का चित्र है जिसमें अवनी और अमन को दर्शाया गया है। अमन रस्सी कूद रहा है और अवनी देख रही है।
पृष्ठ संख्या अड़सठ।
आओ करें। पृष्ठ संख्या अड़सठ पर यहाँ लाल और सफेद रंग की एक गिन लड़ी दी गई है। एक अलग चित्र में एक बच्चे को दिया गया है जिसके हाथ में कुछ ब्लॉक्स हैं। बच्चा कहता है,
उत्तर पता करने के लिए आप इनमें से किसी भी तरीके का उपयोग कर सकते हैं। गिन लड़ी, संख्या पट्टी, संख्या ब्लॉक या मोतीमाला। क। अनुष्का ने तिरसठ शंख इकट्ठे किए। उसने 26 शंख अपने भाई को दे दिए। अब उसके पास कितने शंख बचे हैं? रिक्त स्थान। ख। एक बस में चौवन सवारियाँ बैठी हैं। सोलह सवारियाँ बस अड्डे पर उतर गईं। अब बस में कितनी सवारियाँ हैं? रिक्त स्थान। ग। कुल चालीस गुब्बारे हैं। तेरह गुब्बारे फूट गए। अब कितने गुब्बारे बचे हैं? रिक्त स्थान। घ। कनिका ने बहत्तर चूड़ियाँ बनाई। उसने छत्तीस चूड़ियाँ बेच दी। कनिका के पास कितनी चूड़ियाँ बची हैं? रिक्त स्थान। अंग। एक पेड़ पर छप्पन पक्षी बैठे हैं। कुछ और पक्षी आकर पेड़ पर बैठ गए। अब पेड़ पर सत्तासी पक्षी बैठे हैं। पता लगाइए कि बाद में पेड़ पर कितने पक्षी आकर बैठे थे। रिक्त स्थान। और च।
अरमान को एक गेंद 35 बार उछालनी है। पहली बार में उसने गेंद को 18 बार उछाला। अब उसे और कितनी बार गेंद उछालनी है? रिक्त स्थान। पृष्ठ संख्या उनहत्तर।
जोड़ना और घटाना साथ साथ। जोड़ना और घटाना पूरा करने के लिए रिक्त स्थान भरिए। यहाँ तीन संख्याओं के समूह को अलग-अलग खानों में दिया गया है। पहले समूह में संख्याएँ हैं 20, 30, 50। दूसरे समूह में 10, 20, 30। तीसरे समूह में 20, 80 और 100 हैं। यहाँ त्रिभुज की तीन आकृतियाँ दी गई हैं। पहले त्रिभुज में संख्याएँ दी गई हैं 50, 20, 30। दूसरे त्रिभुज में 30, 10, 20। तीसरे में 100, 80, 20। इसी के ठीक नीचे तीन आयताकार आकृतियाँ दी गई हैं। लिखा है 20 जमा तीस बराबर रिक्त स्थान, 30 जमा रिक्त स्थान बराबर 50, 50 घटा 30 बराबर 20, रिक्त स्थान घटा 20 बराबर 30। अगले आयत में लिखा है 10 जमा 20 बराबर रिक्त स्थान, रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान, 30 घटा रिक्त स्थान बराबर 10, 30 घटा रिक्त स्थान बराबर 20। तीसरा आयत खाली है। जोड़ने घटाने के पिरामिड को पूरा कीजिए। यहाँ दो पिरामिड दिए गए हैं। पहले पिरामिड के सबसे निचले हिस्से में चार खानों में चार अंक दिए गए हैं। अंक हैं पाँच, तीन, छः, आठ। उसके ऊपर पहले खाने में अंक आठ, दूसरे खाने में कुछ नहीं और तीसरे खाने में चौदह अंक दिया गया है। अगले तीन खाने खाली हैं। दूसरे पिरामिड में सबसे नीचे चार खानों में चार अंक दिए गए हैं, छः, चार, तीन, आठ। अगले तीन खानों में पहले खाने में दस, दूसरे में कुछ नहीं, तीसरे में ग्यारह अंक दिया गया है। ऊपर के तीन पिरामिड खाली हैं। ये जोड़ने का पिरामिड है। अब घटाने का पिरामिड। घटाने के दो पिरामिड यहाँ पर दिए गए हैं। पहले में ऊपर से सबसे पहले खाने में सैंतीस लिखा है, उससे नीचे के दो खानों में सोलह लिखा है और दूसरा खाना खाली है। उससे नीचे के तीन खानों में पहला खाना खाली है, दूसरे में ग्यारह लिखा है और तीसरे में कुछ नहीं लिखा है।
उससे अगले चार खानों में से पहला खाना खाली है, दूसरे खाने में छह लिखा है, तीसरे खाने में कुछ नहीं और चौथे खाने में आठ लिखा है। अगले पिरामिड में सबसे ऊपर के खाने में पचास की संख्या लिखी है, उससे अगले दो खानों में एक खाना खाली है और दूसरे में चौबीस लिखा है। अगले तीन खानों में से पहले खाने में कुछ नहीं लिखा है, दूसरे में ग्यारह लिखा है और तीसरे में कुछ नहीं। उसके अगले चार खानों में से पहले खाने में नौ लिखा है, दूसरे में कुछ नहीं, तीसरे में पांच और चौथे में कुछ नहीं।
पृष्ठ संख्या सत्तर।
ध्यान से देखिए, यहाँ पृष्ठ संख्या सत्तर पर चार रंगीन खाने दिए गए हैं, जिनमें अंक लिखे हैं तीन, नौ, पाँच, छः। इसके अलावा चार अंक और दिए गए हैं, आठ, बारह, पंद्रह, ग्यारह। आगे लिखा है, यहाँ तीन जमा नौ बराबर बारह, नौ जमा छः बराबर पंद्रह, छः जमा पाँच बराबर ग्यारह, पाँच जमा तीन बराबर आठ। अब आप करके देखिए। क, यहाँ फिर से चार रंगीन खाने दिए गए हैं। पहले खाने में लिखा है अंक एक, बाकी के तीन खाने खाली हैं। इसके अलावा अंक दिए गए हैं पाँच, नौ, दस, चौदह। ख, चार रंगीन खाने हैं, ये चारों खाने खाली हैं। अंक दिए गए हैं दस, नौ, तेरह, बारह।
हनिया एवं मानसी का उपहार। हनिया एवं मानसी अपनी माँ को उपहार देना चाहते हैं। उसे सजाने के लिए उन्होंने कुछ फीते और रंग बिरंगे कागज़ खरीदे। पर्स में कुल अठहत्तर रुपए थे। रंग बिरंगे कागज़ चौबीस रुपए के आए और फीते सैंतीस रुपए के थे। उन्होंने कुल कितने रुपए खर्च किए? उनके पास कुल कितने रुपए शेष बचे?
यहाँ पृष्ठ संख्या सत्तर पर एक चित्र दिया गया है जिसमें दो लड़कियां हैं। उन दोनों लड़कियों ने एक उपहार पकड़ा हुआ है। परियोजना कार्य। दलजीत ने कुछ प्रश्न हल किए हैं एवं उनके उत्तर लिखे हैं। क्या दलजीत के उत्तर सही हैं? पता कीजिए। यदि गलत हैं तो सही कीजिए। यहाँ पर दो जमा के और तीन घटा के सवाल दिए गए हैं। जमा में लिखा है पच्चीस जमा छत्तीस बराबर पाँच सौ ग्यारह है, सैंतीस जमा अट्ठावन बराबर एक सौ इकतीस। घटा में लिखा है पैंतीस घटा सत्रह बराबर बाईस।
सत्तावन घटा अठहत्तर बराबर इक्कीस। तीस घटा सत्रह बराबर सत्ताईस।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा 2 की गणित की ध्वनि पुस्तक आनंदमय। वाचन स्वर प्रवीण शर्मा और शालिनी सिंह, तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो, ध्वन्यांकन मयंक कुमार और विकास सांगवान, निर्माण सहयोग कुसुमलता, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.